देश भर में सुहागिन महिलाओं ने करवा चौथ धूमधाम से मनाया। अपने पति की लंबी उम्र के लिए निर्जला व्रत रखा और चंद्रमा के दर्शन कर पति के हाथ से पानी पीकर व्रत खोला। इसी बीच मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में अनूठा प्रसंग देखने को मिला, जहां एक पुलिस अधिकारी को अपना कर्तव्य निभाना था, लिहाजा भी ड्यूटी पर हाजिर हो गए। अब पर्व पर परंपरा तो निभानी ही थी और पति घर से नहीं आ सकते थे तो पत्नी खुद कार चलाकर उस स्थान पर पहुंच गई। यहाँ जब पति महोदय तैनात थे, इसके बाद पूरे विधि विधान से पत्नी ने करवा चौथ की पूजा कर ली। दरअसल यह वाकया रविवार रात कटकटपुरा ब्रिज पर रावजी बाजार पुलिस थाने की टीआई प्रीतम सिंह ठाकुर के साथ हुआ। करवा चौथ के साथ टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट टूर्नामेंट में भारत और पाकिस्तान के बीच महत्वपूर्ण और बहुप्रतीक्षित मैच होने के कारण इंदौर में सभी थाना प्रभारियों को अलर्ट किया गया था। उल्लेखनीय है कि रावजी बाजार संवेदनशील क्षेत्र होने के कारण टीआई प्रीतम सिंह ठाकुर इलाका नहीं छोड़ सकते थे। उधर उनके घर पर पत्नी राजेश्वरी सिंह ने चांद निकलने तक अपने पति का इंतजार किया। अंततः पत्नी ने उनकी लोकेशन पूछी और कार लेकर खुद ही पुलिस थाने पहुंच गई। इस पुलिस थाने के आसपास बड़े-बड़े पेड़ और इमारतें हैं, ऐसे में चंद्र देवता का दर्शन देना सहज नहीं थे। लिहाजा दोनों ने तय किया कि वे करवा चौथ की पूजा ब्रिज पर करेंगे। ब्रिज पर टीआई की पत्नी के साथ पूजा करते देख वहां से गुजरने वाले लोग हैरान रह गए। पत्नी राजेश्वरी ने पर्व की पूजा करी और घर लौट गई।